दिन भर की सभी बड़ी खबरों के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले।
हेलो दोस्तों, आज 16 फ़रवरी, आज के दिन सभी लोगों के लिए आ रही है कुछ खास खबर। जी हाँ दोस्तों, देश के प्रधानमंत्री जी, हमारे देश के pm narendra modi जी की तरफ से आ रही है आज की बड़ी खबर। जी हाँ, 16 फ़रवरी के दिन मोदी जी के पाँच नए नियम निकल कर आ रहे हैं। दोस्तों, ये खबर आपको जान लेनी जरूरी है, इसलिए खबर को अंत तक जरूर देखें। साथ ही साथ दोस्तों, आज हमने सभी देशवासियों के लिए एक सर्वे रखा है कि देश के पुलवामा में हुए आतंकी हमले में हमारे जवान शहीद हो गए। दोस्तों, आपकी राय बताएँ कि सरकार ने किस तरह से इसका मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। अपनी राय हमें कमेंट में जरूर दे और अपना कीमती लाइक वीडियो को जरूर दे। आइए दोस्तों, जान लेते हैं आज के पांच बड़े नियम विस्तार से। एक फ़रवरी से लेकर 16 फ़रवरी तक देश भर में कई सारे बदलाव हुए हैं। इस बीच मोदी सरकार ने देश भर में कई सारे मुद्दों पर अपना नियम बनाया है। आज हम आपको मोदी सरकार द्वारा इन्हीं नियमों के बारे में बताने वाले हैं जो एक फ़रवरी से 16 फ़रवरी के बीच लिए गए हैं। इस नियम को जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, वरना आपको बड़ी परेशानी हो सकती है। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों, पहला नियम आ रहा है कि पैन कार्ड को आधार से लिंक कराना होगा। अगर आप टैक्स का पेमेंट करते हैं तो ये नियम आपके लिए बेहद जरूरी है दोस्तों, क्योंकि सरकार ने अब पैन कार्ड को aadhar card से लिंक करना जरूरी कर दिया है। ऐसा नहीं करने पर आपका पैन कार्ड बेकार हो जाएगा और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के मुताबिक अभी तक देश के तकरीबन पचास फीसदी पैन कार्ड ही आधार से लिंक हो पाए हैं। तो दोस्तों, अभी तक अगर आपने नहीं किया है अपना पैन कार्ड आधार से लिंक, तो आज ही अपना पैन कार्ड आधार से लिंक करवा लीजिए। दूसरी बड़ी खबर आ रही है दोस्तों, आयकर लोक प्रहरी संस्था भी होगी बंद। जी हाँ, अब केंद्र के मोदी सरकार की कैबिनेट ने आयकर और अप्रत्यक्ष कर के लिए लोक प्रहरी की संस्थानों को समाप्त करने की मंजूरी दे दी है। इस संस्था की स्थापना 2003 में जनता की आय से संबंधित शिकायतों की निपटारे के लिए की गई थी, लेकिन अब ये बंद करने के लिए बोल दिया गया है। लोग अब इस शिकायत के लिए ऑनलाइन तरीके को तरजीह दे रहे हैं। अब आपको अगर इस बारे में अगर कोई संबंधित जानकारी या शिकायत करनी हो तो अब आप ऑनलाइन तरीके से कर सकते हैं। इसके बाद एक और बड़ा नियम आ रहा है कि अब पीएफ खाता धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। अगर आपका भी पीएफ खाता है तो ये खबर आपके लिए है, क्योंकि सरकार इस scheme में बड़ा बदलाव करने वाली है। क्योंकि सरकार अब ईपीएस उन्नीस सौ पंचानवे scheme के तहत न्यूनतम पेंशन को बढ़ाकर तीन हजार रूपए करने वाली है, जो अभी सिर्फ एक हजार रूपए मिल रही थी, अब उसे सरकार बढ़ाकर तीन हजार रूपए कर देगी। इस बदलाव पर सरकार चुनाव से पहले मुहर लगा देगी। तो ये बड़ी अच्छी खबर आ रही है पीएफ खाता धारकों के लिए। इसके बाद एक और नया नियम निकल कर आ रहा है जो है पायरेसी के खिलाफ। जी हाँ, मोदी सरकार ने फिल्म इंडस्ट्री को बड़ी परेशानी से राहत भरी खबर दी है। सरकार ने सिनेमेटोग्राफी एक्ट के नियमों में बदलाव किया है और नियमों में बदलाव के बाद अब अगर कोई व्यक्ति निर्माता के लिखित अनुमति के बगैर अगर फिल्म को रिकॉर्ड करता है तो उसे तीन साल की जेल के साथ दस लाख रुपए का जुर्माना पड़ सकता है। इसके बाद दोस्तों आ रहा है आज का पांचवा और अंतिम नियम, और वो है कि केंद्रीय कर्मचारियों के निवेश पर अब नियम बना दिया है मोदी सरकार ने। मोदी सरकार ने कर्मचारियों को म्यूचुअल फंड और शेयरों में निवेश करने पर अब बड़ी राहत दे दी है। सरकार ने निवेश करने की लिमिट बढ़ाकर छह माह के मूल वेतन के बराबर कर दी है। बता दें कि केंद्रीय कर्मचारियों को म्यूचुअल फंड या शेयरों में निवेश करने की अधिकतम सीमा पहले पच्चीस हजार ग्रुप सी और डी के लिए थी और पचास हजार थी ग्रुप ए और बी के लिए। अब कर्मचारियों को अपने निवेश की सूचना सरकार को तभी देनी होगी जब ये निवेश साल में उसके छह माह के मूल वेतन से ज्यादा हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की 16 फ़रवरी के पांच बड़े नियम। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।